अरविंद केजरीवाल को CM पद से बर्खास्त करने की मांग, Delhi हाईकोर्ट में एक और याचिका दायर। अरविंद केजरीवाल को मुख्यमंत्री पद से हटाने की मांग को लेकर Delhi हाईकोर्ट में एक और याचिका दाखिल की गई है। ये नई याचिका हिंदू सेना के विष्णु गुप्ता की तरफ से दायर की गई। इससे पहले Delhi हाईकोर्ट ने ऐसी ही मांग वाली याचिका को ये कहते हुए खारिज कर दिया था कि ऐसी कोई कानून बाध्यता नहीं है कि हिरासत में जाने के बाद केजरीवाल CM नहीं रह सकते। कोर्ट ने साथ ही टिप्पणी की थी कि अगर कोई संवैधानिक संकट भी है तो इस पर एलजी या राष्ट्रपति को फैसला लेना है। इसमें कोर्ट के दखल का कोई औचित्य नहीं बनता। अरविंद केजरीवाल को Delhi शराब नीति से संबंधित घोटाला केस में 21 मार्च को प्रवर्तन निदेशालय ने गिरफ्तार किया था। इसके बाद वो 28 मार्च तक ईडी की हिरासत में भेजे गए थे, जिसे 1 अप्रैल तक बढ़ा दिया गया है। हिंदू सेना की याचिका में क्या कहा गया है? हिंदू सेना ने याचिका में एलजी को ये आदेश जारी करने की मांग की है कि वे केजरीवाल को मुख्यमंत्री पद से बर्खास्त करें। इसके साथ ही ये भी तय किया जाए कि Delhi की सरकार एलजी के माध्यम से केंद्र सरकार द्वारा चले। याचिका में कहा गया है कि देश के संविधान में ऐसी कोई कल्पना नहीं है कि एक मुख्यमंत्री गिरफ्तारी की स्थिति में न्यायिक या पुलिस हिरासत से सरकार चला सकें। हिंदू सेना की तरफ से दायर याचिका में इस बात का भी जिक्र है, इस तरह का कोई कानून नहीं है कि अदालतें प्रशासन और शासन में शुद्धता सुनिश्चित करने के लिए संवैधानिक प्रावधानों में हस्तक्षेप करें। याचिका में ये बात भी स्पष्ट की गई है कि संविधान के अनुच्छेद एक और एक के तहत एक राज्यपाल की क्या शक्तियां हैं। नैतिकता के कारण पहले ही दे देना चाहिए था इस्तीफा। याचिका हिंदू सेना के वकील वरुण सिन्हा ने दायर की है, जिसमें कहा गया है Delhi के मुख्यमंत्री के रूप में अरविंद केजरीवाल ने संविधान द्वारा उन पर जताए गए संवैधानिक विश्वास का उल्लंघन किया है। धन शोधन निवारण अधिनियम के तहत ईडी द्वारा उन्हें गिरफ्तार किया गया है। याचिका में कहा गया है इसलिए संवैधानिक नैतिकता के कारण उन्हें जांच एजेंसी द्वारा हिरासत में लिए जाने से पहले इस्तीफा दे देना चाहिए था।